दोस्तों ABC कोचिंग योटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है आप लोग कैसे हैं आसा है कि आप लोग स्वस्थ और मस्थ होंगे अपने बोर्ट इक्जाम की तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से जबरदस तरीके से कर रहे होंगे आज की सी वीडियो में क्लास 11 कोमर्स की सब्जैक्ट मिजनत स्टडी का मस्ट इंपोर्टन विबियाई ऑब्जैक्टिव कोशन बताने वाला हूँ जो की आपकी बोर्ट की परिक्षा में डारेक्ट प्रसन पूशे जाएंगे तो सभी चातर इस वीडियो को सुरू से लेकर अंतक देखेंगे और वीडियो अच्छी लगए तो वीडियो को लाइक शेर करते विए आप हमारे चैनल पर नए है तो आप सभी से रिक्वेश्ट एक चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेला को प्रेश जरू कर लिजेगा तो चले दोस्तों कोशन के ओर चलते हैं दोस्तों आपको पता ही है समान निर्देस्ट इसको मैं छोड़ देता हूँ किसे वेपार की सहायक कीरिया की स्रेड़ी में वर्गे करित नहीं किया जा सकता है तो इस कांचल जागा ओप्सन नमबर A खनन यानि की मीनिंग चलिए अगला कोशन के ओर चलें तो यहाँ पे तिसरा कोशन दिया गया है कि कच्चे माल को पके माल में परिवर्थित करना कैसी उप्योगिता का स्रीजन है तो इस कांचल जागा रूप उप्योगिता ओप्सन नमबर D अगला कोशन है कि एकाकी वेपार में याद रखेंगे यहाँ पे एकाकी वेपार दिया गया है एकाकी वैपार में वैपारी का दाइत्व होता है तो इसका अगला कुशन है यहाँ पे दिया गया है कि हिंदू उत्रा धिकार अधिनियम कब पारित हुआ तो दोस्तों यह सभी तो आपनों को अल्रेडी मालूम होगा कि 1956 में यह पारित हुआ था याद रखेंगे 1956 उप्सन इसका सही अंसर होगा अगला सवाल दिया गया है कि एक फर्म में साजेदारों का नियुनतम संख्या होती है यानि कि कितने होती है इसका यानि कि पार्टनर सिव कितने होती है तो आपसन नमबर यह हो जागा दो पार्टनर सिव होते है ठीक है याद रखेंगे चलिए अगल सवाल है कि एक व्यवसाय को प्रारंब करते समय कौन सा तत्व ध्यान में रखना चाहिए तो दोस्तों इसमें जो है इसका सभी आंसर हो जाएगा यह जाएगा option number D इसका सभी आंसर होगा ठीक है आठ का डी नमबर आंसर होगा अगला कोशन दोगा डीया है कि एक फर्म को रजिस्ट्रेशन का प्रमान पत्र कोण जारी करता है यानि कि कि किसी भी फर्म का जो है सार्टिफिकर जो है कौन इसू करता है तो दोस्तों इसका आं सिमिना नियम ठीक है उप्शन नंबर 20 का सयां चरोगा अगला सवाल है 11 नंबर दिया है निम्डे में से कौन विदेशी बहुराष्टी कमपणी नहीं है इसलिए तो इसका उप्शन जो है दिसका सयां चरोगा अगला सवाल 12 नंबर दिया है निम्ने में से कौन सी व्यवसाइक सेवा नहीं है तो दोस्तो उत्पादन जो है एक व्यवसाइक संचादनियानिक व्यवसाइक नहीं है ठीक है व्यवसाइक सेवा नहीं है चलिए अगला सवाल तेरे नंबर दिया है भारती रिजर्व बैंक अस्थापित हुआ तो भारती र नमबर भी हो जागा सेवा करना ठीक है यह इसको अच्छे से यार रखेंगे प्रीबियस एन में भी कोशन पूछा गया था यह रिपीटेट कोशन है यह काफी बीबियाई कोशन है चलिए अगला कोशन 15 नमबर दिया है कि अगणी वीमा पॉलेसी वर्स के लिए लिजाती है अगणी वीमा पॉलेसी जो है कितने वर्स के लिए जो है किजाती है तो इसका अंसर है दोस्तो एक वर्स के लिए जो कि अप्शन नमबर ए में दिया हुआ है चलिए अगला सवाल यहाँ पे 16 नमबर दिया है कि व्यवसाई के लिए सबसे उप्यूगत खाता है तो अगला सवाल है कि अस्थान उप्योगता प्रदान की जाती है तो उसको कहते है परिवहन अस्थान उप्योगता प्रदान की जाती है किसके लिए परिवहन के लिए ठीक है याद रखेंगे अगला सवाल 18 नमबर दिया गया है कि डैस के अनुसार दो या दो से अधिक व्यक वं समर कहते हैं तो option number A इसका सेयांच रोगा अगला सवाल है कि e-commerce ने व्यवसाई का छेत्र कर दिया है तो इसका अगला सवाल है कि e-commerce का पर्दूपर्दू सबहाव होते हैं तो इसका अगला सवाल 21 नमबर दिया है समाजिक उत्तरदायत्व है तो इसका अगला सवाल है कि आटो मोबाइल द्वारा कार्बन मोनोकसाइड को छोड़ना पर्थेक्च रूप से सहयोग करता है इसका अगला सवाल 23 नमबर है दिया है अनसों की हस्तां तृतिनिय व्यवसाय संगठन के लिए किस प्रारूप की विशचता है इसका अगला कोशन है 24 नमबर दिया है निमलिखित में से कौन सी सन्युक्त पुन्जी की सीमा नहीं है तो इसका अगला सवाल 25 नमबर दिया है कि कंपणी के अंसधारी होते है तो कौन होते हैं वो होते हैं स्वामी यानि की ओनर होते है ठीक है अगला सवाल है कि निमने में से कौन दिरिग कालीन वित का सुरूत नहीं है तो हुड़निया जो है ये दिरिग कालीन वित का सुरूत नहीं है अगला सवाल है कि अंसों का लभांस देना है तो इसका अगला सव है कि I C I C I की अस्थापना कब हुई यह जो कोशन है यह रिपीटेड है इनको आप लोग अच्छे से जो है रट लेनी है मैंने जिस तरीके साब को पहले ही कहा कि इस वीडियो में बताएगे सभी कोशन को आप कॉपी नौट कर लिजे क्योंकि इसे जो है इस वीडियो में बत है कि जी डी आर निर्गमित किया जाता है तो इस कांचल जागा डॉलर में ठीक है यानि कि यह जो है डॉलर में जो है निर्मित किया जाता है अगला कॉशन है कि सेवा छेत्र में लगू अस्त्री उद्योगों में विनी विनी योग सीमा है तो इस कांचल जागा दो कड़ो option number B अगला question है कि लगू उद्योगों को सरकारी सहाता परदान की जाती है तो अनुदान द्वारा जवसे सरकारी परदान की जाती है ठीक है चलिए अगला सवाल है कि लगू उद्योग विकास कोज की अस्थापना किस संस्था के द्वारा किया गया अगला सवाल है कि माल की घर पर सुपुद्र दगी की सुविधा पराया दी जाती है यानि कि दोस्तों यहां पर समझेगा यह किसी भी माल की घर पर जो है तो इस कांसर दोस्तों यह हो जाएगा फुट कर वेपारी दुवारा यानि कि रिटेलर दुवारा जो है यह सारी चीजे परदान की जाती है option number A इसका सयंस रोगा अगला question है कि नगत करय और उधार विकरय करता है तो कौन करता है यह थोक वेपारी करते हैं जिसको हम लोग कहते है वॉल सेलर ठीक है यानि कि हॉल सेलर उसको कहा जाता है चलिए अप्शन नमबर 20 का से अंसर होगा 35 नमबर यहां पर कोशन देखें लिखा है निमलिखित में से निर्मताओं का फुटकर संस्थान कौन सा है तो इसका जोड़ागा बहुत संक्यक दुकान यानि कि मल्टिपल स्वाप ठीक है अप्शन नमबर 20 का से अंसर होगा अगला कोशन है 35 नमबर कि परती इकाही कम लाब कमाता है तो इसका जोड़ागा धोक वैपारी जो है यानि कि जो है हॉलसेलर जो है वो परती वक्ती जो है कम प्रोफिट अर्न करती है ठीक है चलिए अगला कोशन 36 नमबर दिया गया है कि भारत तता चीन के मद्य होने वाला वैपार है तो उसको हम लोग कहते हैं विदेशी वैपार जो कि अप्शन नमबर D सही आंसर होगा अगला है कि जब आयत निरियात की तुनला में अधीक होगा तो वैपार संतुलन होगा तो क्या भी सही आंसर होगा यानि की प्रतीकुल ठीक है इसको अच्छे से आप लोगों को याद रखना है यह काफी इंपॉर्टेंट है और यह भी भी आया रिपेटेट कोशन भी पूछा गया है चलिए अगला कोशन यहापे दिया गया है 49 नमबर में विदेशी वैपार की अवस करता होती है अगला कोशन यहाप चालिस नमबर दिया गया है कि निमलिखित में से माल के स्वातत्व का प्रेखला प्रालेख कौन सा है तो इस कांच उड़ागा जहाजी बिल्टी ऑप्सन नमबर आपका सी जो है सही आंसर होगा दोस्तों बिजनत स्टाडी के जो है मैंने 40 कोशन आपनों को बता है चालिस कोशन आपनों को जो है पूरे की पूरे याद कर लेनी है क्योंकि इससे डार्ट कोशन आपको बोटकी परिक्षा में देखनों को मिलने वाला है इसलिए दोस्तों अच्छे से जो है रिपीटेट कर लिजेगा रिविजन कर लिजेगा तो च वोग मेज़